साथियों नमस्कार। आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको गाय भैंस के बच्चे की दस्त को रोकने के दो उपाय बताने जा रहा हूं, जो कि एकदम से अचूक है। एक देसी उपाय है और एक थोड़ा मिक्स वाला उपाय है, लेकिन बहुत ही अच्छा काम करेगा भैंस गाय के बच्चों के लिए। तो देखिए, जब भी दस्त होते हैं हमें पहला काम करना है कि उन्हें एग्जामिन करना है कि दस्त हुए किस कारण से हैं। कई बार क्या होता है कि दूध ज़्यादा पी लेते हैं, उसकी वजह से दस्त हो रहा है। ऐसी दस्त को आप रोके नहीं, एक टाइम होगी उसके बाद अपने आप पशु ठीक हो जाएगा। इसके अलावा कई बार क्या होता है, हम पेट को हिला करके देख लेते हैं, अगर उसमें बहुत ज़्यादा पानी बोल रहा है अंदर, डब डब की आवाज़ आती है, चाहे लेफ्ट साइड से हिलाओ चाहे राइट साइड से हिलाओ, पेट को हिलाएंगे तो डब डब की आवाज़ पेट में से आती है। तो ऐसी कंडीशन है, उस कंडीशन में अगर दस्त हो रहा है तो उन्हें भी आप मत रोकिए, वो दस्त भी अच्छे के लिए हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पेट साफ हो जाएगा तो ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर कंडीशन ज़्यादा गंभीर होती है तो हमें पशु चिकित्सक की सलाह लेनी है। तो देखिए, आज मैं जो नुस्खा बताने जा रहा हूँ, मान लीजिए पेट भी पानी भी नहीं बोल रहा है, दूध भी ज़्यादा नहीं पिया है, उसके बावजूद दस्त हो रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना है, हमें तीन चीज़ें लेनी है। आधा चम्मच, जो छोटा चम्मच है, चाय वाला चम्मच, उससे आधा चम्मच हमें चाय पत्ती लेनी है, आधा चम्मच हमें अजवाइन लेनी है और आधा चम्मच ही हमें काला जीरी लेनी है। इन तीनों को मिक्सअप करें आप। मिक्सअप करने के बाद उन्हें पानी में उबालें, ज़्यादा की जरूरत नहीं, एक गिलास पानी में आप डालेंगे और उसे उबालेंगे। उबालते उबालते ये कंडीशन ला देनी है कि वो पानी आधा बच जाए। जब पानी आधा बच जाए उस कंडीशन में उस पानी को ठंडा करके और छान लेंगे, और छानने के बाद जो पानी बचता है आधा कप, वो पानी हमारी गाय भैंस के बच्चे को हम पिलाएंगे तो दस्त बिल्कुल रुक जाएगी। इसके अलावा अगर ये फॉर्मूला आपने कर लिया और दस्त नहीं रुकी है तो उस कंडीशन में आपको मार्केट से, यानी नज़दीकी जो भी मेडिकल स्टोर है वहां से एक गोली लेके आनी है जिसका नाम है सल्फाडिमिडिन। ये सल्फाडिमिडिन जो गोली है उसको डिवॉर्मर के साथ देना है, यानी पेट के कीड़े मारने की दवा अगर आपने नहीं दी है, अगर दे दी है, एक सप्ताह पहले दे दी है तो भी आपको वापस देनी है, और अगर आपने दी नहीं है तो डिवॉर्मिंग करवाना ज़रूरी है। डिवॉर्मिंग के लिए सबसे बेस्ट बच्चों के लिए दवा आती है एल्बोमार, जिसमें साल्ट आता है एल्बेंडाजोल, यानी एल्बेंडाजोल की जो सिरप है उसका रिजल्ट बहुत शानदार है। और फेनबेंडाजोल में जो टेबलेट आती है, जैसे पेनाकोर के नाम से आती है, डेढ़ सौ एम जी की टेबलेट आती है, वो भी हमें तीन सौ एम जी अपने काप को देनी है। जैसे मान लीजिए कि उसका वजन जो है, या वजन के हिसाब से नहीं देखें, एज के हिसाब से देख लें, पंद्रह दिन का है तो एक टेबलेट दे दें, एक महीने का है तो दो टेबलेट दे दें, अगर दो महीने का है तो भी दो टेबलेट देनी है, यानी 300 सौ एम जी फेनबेंडाजोल हमें उसको दे देना है। इसके अलावा जो एल्बेंडाजोल है वो वजन के तीसरे हिस्से को एम एल में कन्वर्ट करना है, यानी फेनबेंडाजोल में वजन वाला इतना इश्यू नहीं है, एज के हिसाब से भी कर सकते हैं, लेकिन एल्बेंडाजोल में वजन के तीसरे हिस्से को एमएल में कन्वर्ट करना है। जैसे 15 किलो का काफ है तो 5 एमएल देनी है, अगर 30 किलो का काफ है तो 10 एमएल देनी है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले आप डिवॉर्मिंग करवा दें और उसके बाद जो मैंने बोलस बताई है सल्फाडिमिडिन, इस सल्फाडिमिडिन में भी दो प्रकार की गोलियां मिलती है। एक तो मिलती है 0.5 ग्राम और एक मिलती है मार्केट में 5 ग्राम, यानी 5 ग्राम वाली हमें लानी है और आधी आधी गोली सुबह शाम। अगर उसका वजन 15 किलो है तो आधी आधी देनी है, 30 किलो तक आप आधी आधी देते रहें। 30 किलो से अगर ज़्यादा है तो एक एक गोली सुबह शाम दी जा सकती है। इससे बहुत ही जल्दी बफेलो की या काऊ के जो काफ है उनकी दस्त एकदम से रुक जाएगी। इसके अलावा अगर दस्त में खून आ रहा है या दस्त लगते लगते पशु बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया बच्चा, तो उस कंडीशन में जल्द से जल्द हमें नज़दीकी पशु चिकित्सक से संपर्क करके और इलाज करवाना है, क्योंकि उस कंडीशन में फिर हमें फ्लूइड थेरेपी देनी पड़ेगी, कई प्रकार की मेडिसिन यूज़ करनी पड़ेगी। अगर आप उन मेडिसिन के बारे में भी जानकारी चाहते हैं तो हमारा अलग से जो चैनल है ramawat वेट्स क्लब, जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें जाएं।